मुंबई के बानखिटे स्टेडियम में आज से भारत और न्यूजिलेंड के बिच दूसरा और अंतिम टेस्ट में छखेला जायेगा कानकूर टेस्ट के अंतिम दिन फिल्लिंग के दोरान तेज गेंदबाज इसांत सर्मा के इंगलियों में चोट लग गई है जिसके चलते वो दूसरे मेज से बाहर हो गए है अल राउंडर रबिन्द जडेजा को पहले टेस्ट के दोरान दाईने हाथ में चोट लगी थी एसकेन करने के बाद पता चला कि रबिन्द जडेजा के कंधे में सूजन है उन्हें मेडिकल टीम अराम करने की सला दी है जबकि उपकपतान जिनके रहाने को बाएं हेमिस्टिंग में खिचाव है तीनों इस टेस्ट के लिए पूरी तरफ फिट नहीं हो पाया है ऐसे में टीम इंडिया का प्लेइंग 11 लडखरा गया है वेसे आपको क्या लगता है ऐसे में भी क्या टीम इंडिया न्यूजिलेंड को हरा पाएगा नीचे कॉमेंट करना मत भूलना